pm Kisan Samman Nidhi Yojana beneficiary status में अपडेट आ चुका है। pfms की तरफ से क्या अपडेट आया हुआ है इसके बारे में इस वीडियो में हम बताएंगे। बहुत किसानों का कमेंट आ रहा था कि मेरा प्रॉब्लम अभी भी सॉल्व नहीं हुआ और pm Kisan योजना का पैसा अभी भी नहीं दिया गया है, तो किस तरह pm Kisan योजना का पैसा दिया जाएगा इसके बारे में भी कुछ हमको बताइए। इसके लिए आपको ये वीडियो देखना बहुत जरूरी है। pm Kisan pfms beneficiary status में एक नया अपडेट आया हुआ, इस अपडेट में आपको बताएंगे कि बेनिफिशियरी में क्या अपडेट आया। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं और आपको हम दिखाते हैं। तो सबसे पहले pm Kisan का वेबसाइट में आपको आ जाना, आने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर देखेंगे बेनिफिशियरी स्टेटस, इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं, इस पर आप जैसे ही आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला इंटरफेस खुल के आ जाएगा। आने के बाद थोड़ा सा और नीचे स्क्रॉल करेंगे और आप बेनिफिशियरी स्टेटस किस तरह से चेक करेंगे यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं मोबाइल नंबर, अगर आप मोबाइल नंबर से चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर टिक रहने देंगे। तो यहाँ पर अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर यहाँ पर फिलअप कर देंगे। करने के बाद यहाँ पर जो कैप्चा देख पा रहे हैं, इस कैप्चा को इस बॉक्स पर फिलअप कर देना है। करने के बाद गेट डाटा पर आपको क्लिक कर देना है। अगर आपका स्टार्टर मोबाइल नंबर से नहीं खुल रहा तो आपको क्या काम करना होगा, बेनिफिशियरी स्टेटस से आपको खुलना होगा। तो यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर बेनिफिशियरी स्टेटस में जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा उस रजिस्ट्रेशन नंबर को यहाँ पर फिलअप करना होगा। फिलअप यहाँ पर जो कैप्चा देख पा रहे हैं, इस कैप्चा को इस बॉक्स पर फिलअप कर देना है। करने के बाद गेट डाटा पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद बेनिफिशियरी स्टेटस खुल के आ जाएगा। तो आपको हम बताएंगे pfms की तरफ से क्या अपडेट आया हुआ है। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं pfms respond date जो यहाँ पर शो कर रहा है, यही अपडेट आया हुआ है चार पाँच दो हज़ार तेईस जो यहाँ पर लिखा हुआ है, चार पाँच दो हज़ार तेईस मतलब चार तारीख को एक्सेप्ट हुआ है और यहाँ पर रिस्पॉन्स भी दे दिया गया है। और, और यहाँ पर देख पा रहे हैं PFMS bank status former record has been accepted by PFMS bank और यहाँ पर देख पा रहे हैं लैंड सीडिंग यस लिखा हुआ है, इनका एक्सेप्ट हो चुका है। और इनका pm Kisan योजना का पैसा कितना आया और कितना आने के बाद इसका pm Kisan योजना का पैसा रुक गया है। जैसे कि इसको हम थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर देख पा रहे हैं एक से लेकर पाँच नंबर तक इसको pm Kisan योजना का पैसा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में मिला है। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर देख पा रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ छठा नंबर, छठा नंबर जो है यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में पैसा आया हुआ है। और सातवां नंबर जो यहाँ पर देख पा रहे हैं R F T sign by state, सातवां नंबर में R F T sign by state क्यों आया हुआ है और यहाँ पर हम देखेंगे इसका डेट जो है pm Kisan योजना का पैसा, इसका छठा नंबर जो आया हुआ है यहाँ पर छठा नंबर का में जो लिखा हुआ है, जो डेट यहाँ पर देख पा जो क्रेडिट डेट यहाँ पर लिखा हुआ है दस आठ दो हज़ार इक्कीस यहाँ पर लिखा हुआ है। दस आठ दो हज़ार इक्कीस के बाद pm Kisan योजना का पैसा इनका आना बंद हो गया और इनका pm Kisan योजना का पैसा यहाँ पर देख पा रहे हैं सात से लेकर तेरह नंबर तक pm Kisan योजना का पैसा इनका नहीं दिया गया। और यहाँ पर सातवां नंबर पर यहाँ पर देख पा रहे R F T sign by state यहाँ पर आ चुका है। जैसे कि यहाँ पर आपको हम दिखाए हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है चार पाँच दो हज़ार तेईस यहाँ पर लिखा हुआ है, चार तारीख को इसका एक्सेप्ट हुआ है और उसके बाद R F T sign by state लिख के आ गया है। तो बहुत किसानों का कमेंट आ रहा था कि मेरा pfms status यहाँ पर अपडेट नहीं हो रहा और pm Kisan योजना का पैसा आएगा कि नहीं आएगा, इसके बारे में कुछ हमको बताइए। जैसे कि इसका बेनिफिशियरी स्टेटस में जो देख पा रहे हैं चार पाँच दो हज़ार तेईस लिखा हुआ है, इसका करंट में अपडेट हुआ है और pm Kisan योजना का पैसा पहले आ रहा था इसका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में।
जब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में पैसा आना बंद हो गया और उसका पैसा नहीं आ रहा था, उसका स्टेटर में ब्लैंक शो कर रहा था। कंडीशन में जो बारह नंबर का किस्त भेजा गया था उसमें सब किसानों को कहा जा रहा था कि आप आधार एनपीसीआई कर लीजिए, pm Kisan योजना का तेरह नंबर का किस्त जो आने वाला है वो आधार बेस पर आएगा, इसलिए आप आधार एनपीसीआई कर लीजिए। उस टाइम ये आधार एनपीसीआई करा लिया, लेकिन फिर भी इनका आधार एनपीसीआई नहीं हुआ, इसका एक्सेप्ट नहीं हुआ। तो उसके बाद ये क्या काम किया, ये इंडिया पोस्ट पेमेंट में अकाउंट खुलवा लिया। खुलवाने के बाद उसका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया और इसका R F T sign by state आ गया। जिनका भी pm Kisan योजना का पैसा पहले आ रहा था और पैसा आते आते उसका अचानक बंद हो गया, वैसे किसानों को जल्द से जल्द अपना आधार एनपीसीआई करा लेना होगा। अगर आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट खुला हुआ है तो आप दूसरे बैंक में अकाउंट खुलवा लीजिए, उसमें आधार एनपीसीआई कर लीजिए, आपका ऑटोमेटिक pm Kisan योजना का पैसा उसमें आने का प्रोसेस चालू हो जाएगा। क्योंकि pm Kisan योजना का पैसा आधार बेस पर भेजा जाता है। जिस भी बैंक में आपका आधार एनपीसीआई क्या हुआ रहेगा उसी बैंक में pm Kisan योजना का पैसा ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो जरूरी नहीं है कि आपको जाना ही होगा कृषि अधिकारी के पास, वहाँ पर जाके आपको इस बैंक को एक्सेप्ट करवाना होगा। आपका जिस भी बैंक में अकाउंट खुला हुआ है उसमें सिर्फ आपका आधार एनपीसीआई होना चाहिए, उसमें एक्सेप्ट होना चाहिए, तभी आपका pm Kisan योजना का पैसा आ पाएगा। अगर आप करंट स्टेटस चेक करना चाहते हैं कि करंट स्टेटस में क्या बता रहा है, इसके लिए लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। उस लिंक पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि pfms का करंट स्टेटस किस तरह से चेक किया जाता है। और उस वीडियो को भी दे देंगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कि उस वीडियो के माध्यम से आप देख पाएंगे कि आपका कौन सा बैंक में आधार एनपीसीआई क्या हुआ है, उसमें एक्टिव है कि नहीं है। और उसके बाद अपना प्रॉब्लम किस तरह से सॉल्व करेंगे। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स पर लिखेंगे कि किस बैंक में आपको खाता खुलवाना होगा और आपका pfms में क्या प्रॉब्लम बता रहा है, उस हिसाब से आप कमेंट कीजिएगा, उसका रिप्लाई हम उसी तरह से आपको रिप्लाई हम दे देंगे। तो वीडियो का अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।